हम लोग का नियम क्या है सर, कोई अगर एडवांस देता है जब भी हम लोग जाते हैं, विश्वास किसी पर नहीं करते हैं।
हाँ, अगर ऐसा आएगा कि देश की तरफ खिलाफ लड़ना तो सबसे पहले मेरा देश, अपना देश।
कि मज़दूरों को थोड़ा बहुत कुछ, जैसे कि 3 महीने का जल्दी अगर वो जा रहा है तो 1 महीने का 2 महीने का उसको पैसा एडवांस में दिया जाए।
नहीं भैया, मैं वहाँ क्यों जाऊँगी? यहाँ अपने भारत में खुद ही इतने सारे काम है करने को, तो फिर मैं वहाँ क्यों जाऊँगी?
आज के समय में रोज़गार सबसे बड़ी चुनौती है हर berozgar व्यक्ति के लिए। लेकिन जो आलसी बैठे रहते हैं कि कुछ नहीं है कुछ नहीं है, तो उनके लिए तो देखिए एकदम कुछ काम नहीं है भारत में।
स्वागत है आप सभी का TheRedMike में। मैं हूं आपके साथ Shayan Ashkar. जैसा कि आपको पता है कि इज़राइल और फ़िलिस्तीन का युद्ध अभी भी लगातार जारी है। ऐसे हालात में दोनों देशों को आर्थिक तौर पर काफ़ी नुकसान झेलना पड़ रहा है। इजरायली सरकार ने फैसला किया है कि आर्थिक नुकसान को कम करने के लिए वो भारत से मजदूर को हायर करेंगे और अपने यहाँ जो कंस्ट्रक्शन का काम है या जो और भी अन्य काम है उनमें भारतीय मजदूर को लाएंगे। अभी सुबह से ही सोशल मीडिया पे बहुत सारे ऐसे वीडियो viral हो रहे हैं जहां उत्तर प्रदेश में जो देश के अन्य राज्य वहां से लोग पहुंच रहे हैं और इज़राइल जाने की इच्छा व्यक्त कर रहे हैं। ऐसे में हम दिल्ली में मौजूद हैं और दिल्ली के जनता से जानने के गुण मन में क्या है, क्या दिल्ली की जनता को अगर इज़राइल जाने का मौका मिले तो इज़राइल जाएंगे या फिर इस पर क्या सोचती है दिल्ली की जनता। तो आइए हम जनता के बीच चलते हैं और जनता से जानते हैं कि जनता के मन में आखिर चल क्या रहा है, क्या उन्हें इज़राइल जाने का मौका मिला तो जाएंगे। क्या नाम है भैया आपका?
शहाबुद्दीन।
शहाबुद्दीन।
हाँ, बिहार से।
कहाँ से है आप? अच्छा, बिहार से है। आप दिल्ली में क्या करते हैं?
पेंट का काम है।
पेंटिंग का काम करते हैं। अच्छा, आपने एक news सुना है कि जो इज़राइल सरकार है वो भारत से मजदूर को बुला रहे हैं काम करने के लिए। अगर आपको वहाँ जाने का मौका मिले तो क्या आप जाएंगे वहाँ?
जब देखेंगे, अभी तो नहीं जाएंगे।
देखेंगे। तो अभी क्या इरादा है कि आप सोच रहे हैं कि अगर ऐसा मौका मिला आपको जाने को तो?
नहीं, अभी तो नहीं जा पाएंगे,
अच्छा,
बाद में होगा तो जाएंगे।
यहाँ आप कौन सा क्या काम करते हैं?
पेंट का
पेंट का। तो यहाँ हो जाती है ठीक ठाक कमाई आपकी?
हो जाता है,
हो जाती है। अगर मान लीजिए आपको इज़राइल सरकार की तरफ से इनविटेशन आता है, अगर आपको मौका मिलता है जाने का, तो क्या इस पर आप जाएंगे या फिर इस पर भी सोचेंगे आप?
सोच के जाएंगे।
सोचेंगे। अच्छा सर, आपका नाम क्या है?
विमल कुमार।
अच्छा, आप कहाँ से हैं?
बिहार से।
अच्छा, आप भी बिहार से ही है। क्या करते हैं आप यहाँ दिल्ली में?
मैं पेंट का काम करता हूँ।
अच्छा, आप भी पेंट का काम करते हैं।
हाँ जी।
तो आपको तो खबर पता होगा ही कि अभी इज़राइल सरकार भारत से मजदूरों को बुला रहे हैं। अगर आपको मौका मिलता तो आप जाएंगे वहाँ से?
सोचेंगे सर, अभी <laughs> अभी विचार बना रहे हैं, सोचेंगे, जब ऐसा होगा मौका तो देखेंगे।
अच्छा,
हाँ जी सर।
अब तो हायरिंग चल रही है, आप सोचने का मौका क्या है? आप तो अगर आपको मौका मिले तो आप जाएंगे या फिर आप प्लानिंग कर रहे होंगे या फिर आप भारत में रह के काम करना चाह रहे होंगे, कुछ तो सोचा होगा ना सर आपने?
अभी तो सर भारत में काम कर रहे हैं, सोच रहे हैं, लेकिन ऐसा कुछ होगा देखेंगे। हाँ जी सर।
अभी फ़िलहाल आपका इरादा है कि आप भारत में रह के ही काम करेंगे।
ऐसा क्यों? लोग कह रहे हैं कि वहाँ जाएंगे मोटा पैसा मिलेगा, मोटा सैलरी मिलेगा, भारत में कम सैलरी मिलता है, अपने बच्चों का जो गुजारा नहीं हो पा रहा है इसीलिए।
नहीं सर, ऐसा कुछ नहीं है, यहाँ भी काम धाम सही है, अच्छे करने से सही मिल जाता है, ऐसे बात नहीं है, लेकिन यहाँ भी ठीक है।
यहाँ भी ठीक है।
हाँ सर। हाँ जी।
अच्छा, तो इज़राइल आप क्यों नहीं जाना चाह रहे, क्या दिक्कत आपको लग रहा है?
इज़राइल सर वो हमारा दूसरा देश है, हमारा अपना हिंदुस्तान छोड़ के जाने में वो थोड़ा सा वो लगता है कि पता नहीं वहाँ क्या होगा नहीं होगा, इसलिए थोड़ा घबराहट लगता है।
तो आपको युद्ध का डर लग रहा है कि वहाँ युद्ध चल रहा है, हो सकता है जान को खतरा।
युद्ध भी होता है सर, युद्ध भी होता है, कहीं वहाँ जाने के बाद फिर आने में बड़ी दिक्कत हो जाता है, कहीं परेशानी हो जाता है, कहीं परेशानी उठाना पड़ता है, इसलिए सोचना पड़े।
जाएगा अपना मर्जी से,
हाँ हाँ जी,
क्या करें सर?
कहेंगे सर जी जाएंगे तो अपना मर्जी से, लेकिन आना पड़ेगा उसका मर्जी से।
उनका मर्जी से।
बीवी बाल बच्चा को छोड़ के उतना दूर जाएंगे सर,
हाँ।
बीवी बाल बच्चा को छोड़ के बिना 3 साल से फिर आने नहीं देगा। बात ये है ना,
लेकिन कह रहे कि 1.5-2 लाख रुपया मोटा सैलरी मिलेगा, पैसा लोग अच्छा कमा लेंगे, इसीलिए लोग जाने के लिए तैयार है वहाँ।
मिलेगा तो सर देखिए अभी कौन देखा है, जब जाने से वहाँ जब ही पता लगता है कि क्या है नहीं है।
हाँ।
यहाँ तो अफवाह में उड़ा देता है 2.5 लाख 2 लाख मिलेगा, जब वहाँ जाता है ना तो किसी को भेड़ चरा पाता है, किसी को कुछ करवाता है, कौन जाएगा ऐसा काम। हम लोग सुनते रहते हैं ना news में सर, इसलिए।
हाँ, तो आपको इसी बात का डर है कि वहाँ जाएंगे पता नहीं कौन सा काम दे देगा, क्या करवाएगा नहीं करवाएगा।
हाँ फिर हाँ इसी चक्कर से सर हम लोग यही ठीक है। यहाँ तो आज बैठते हैं कल बिहार पहुँच जाते हैं, और वहाँ से कब पहुँचेंगे, कोई तरह का बात हो जाए तो कैसे पहुँचेंगे, वो कोई छुट्टी नहीं देगा।
हाँ,
बोल
लेकिन जो हायरिंग हो रही है, जो प्रक्रिया चल रहा है, उसमें सरकारी प्रक्रिया है, उसमें सरकार उसमें इन्वॉल्व है, सरकार के तहत हायरिंग हो रहा है। दोनों जो भारत सरकार है फिर जो इजरायली सरकार है, दोनों तरफ से हायरिंग चल रहा है। कुछ ऐसा उसमें गड़बड़ नहीं होने जा रहा जो आपको डर लग रहा है?
सर हाँ, गड़बड़ का बात अगर नहीं होगा तो सर जी हम लोग कोई दिक्कत नहीं है, जा सकते हैं, अगर मौका मिलेगा तो जा सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं। ठीक है सर, अगर हम लोग को मौका मिलेगा तो जा सकते हैं। हाँ
तो आप भी चाहते हैं कि अगर आपको मौका मिले तो वहाँ जाएंगे ताकि मोटा सैलरी मिले।
हाँ जाएंगे। हाँ, कौन ऐसा आदमी नहीं सोचता कि हम मोटा कमाएं। आजकल के टाइम में तो हर आदमी सोचता है कि हम मोटा कमाएं।
अभी मिल रहा है आपको ठीक ठाक रोजगार india में मिल रहा है, भारत में?
अभी मिल रहा ठीक ठाक, देखिए अभी 26 जनवरी के लेके थोड़ा काम अभी तो मंदा है, ठंडी लेके। गर्मी में हम लोग का काम तो चलते रहता है, ठंडी में थोड़ा मंदा हो जाता है।
तो ठीक ठाक कमाई हो जाता है, बाल बच्चे के सही से पढ़ाई लिखाई हो रही है?
हाँ हो जाता है।
हो जाता
हाँ क्या करें, अब जितना है उतने में गुजारा करना पड़ेगा सर जी। अब हाई फाई के लिए सोचेंगे तो फिर उतना लागत भी लगाओ, कहाँ से पहुँच पाएंगे। अगर कोई ले जा रहा है, दे रहा है, हम लोग का नियम क्या है सर, कोई अगर एडवांस देता है जब ही हम लोग जाते हैं, विश्वास किसी पर नहीं करते हैं।
है।
हाँ हम लोग का नियम नहीं, एडवांस जो देगा उसका काम करेंगे।
आपको विश्वास किसी पे भी नहीं है? हाँ,
हाँ हम काम कर लेंगे, क्या पता लेकर भाग जाएगा।
तो आपको सरकार पे भी भरोसा नहीं है?
किससे?
सरकार पे भरोसा नहीं है?
सरकार पर नहीं भरोसा, जब मिलेगा जब मेरा हाथ में पैसा आएगा, जब ही भरोसा मिलेगा।
हाँ,
बिना पैसा का किस पे भरोसा कर लेंगे हम? हम जाएंगे क्या पता 6 महीना काम करा ले, 2 महीना काम करा ले, मिलेगा मिलेगा। बोलिए अब बीवी बच्चा क्या कहेगा?
तो आपको सरकार पे भी भरोसा नहीं है एक तरह से, लेकिन सरकार भेज रही है ना, तो सरकार पर भरोसा।
भेज रहा है सरकार, लेकिन भेज रहा है तो काम करा के पैसा देगा ना, बिना काम का थोड़ी देगा। हम लोग का गांव में सर किस्त चल रहा है, बंधन वाला, RBL वाला, सब किस्त भरते हैं हम लोग। कोई 50,000, कोई 80,000, कोई 1 लाख देता है, हर हफ्ते में है, बंधन वाला हफ्ता है।
चलिए ठीक है सर, और भी लोगों से जानेंगे उनका क्या राय है। सर आपका नाम क्या है?
वो मेरे को मैटर नहीं पता अभी तो।
मैं आपको बता रहा हूँ ना मैटर। मैटर ये है सर कि जैसे इज़राइल सरकार है वो भारत से मजदूरों को हायर कर रहा है। उनका कहना है कि हमारा आर्थिक जो नुकसान है युद्ध के कारण बहुत हुआ है, तो हम चाहते हैं कि जो भारत से मजदूर है हमारे यहाँ आए या काम करे ताकि हमारा जो आर्थिक अर्थव्यवस्था है वो सुधार हो सके। तो ऐसे में जो भारतीय लोग हैं वो वहाँ जाने का इच्छा व्यक्त कर रहे हैं। अगर आपको मौका मिलता है वहाँ जाने तो क्या आप जाएंगे इज़राइल?
मेरा तो एक्चुअली मजदूरी का प्रोफाइल तो है नहीं लेकिन एक मजदूर के हिसाब से देखा जाए, मजदूरों को तो काम चाहिए।
जी,
अगर सुविधा मिलती है और सुविधा के साथ साथ अब देखिए, जैसे ये तो मजदूर की बात है, आप अगर कोई हायर एजुकेशन भी करते हैं, आप इंजीनियरिंग करते हैं या उससे रिलेटेड आप कोई बड़े जॉब में आप जाते हो, तो आप बाहर तो जाते ही हो आप, हैं अमेरिका, रूस, चीन, जापान, जहाँ भी आप जाते हो, मेडिकल में जाते हो, किसी प्रोफाइल में जाते हो, तो आप उसके अकॉर्डिंग आप सैलरी पाते हो। तो मज़दूरों को क्या चाहिए, उसका उनको जो पैकेज है, जो सैलरी है, वो मिलती है। तो अब ज़्यादातर मज़दूरों में क्या है कि ज़्यादातर वो लोग रोज़ कमाते हैं, रोज़ खाते हैं। तो कुछ ऐसा अगर पैकेज निकलता है कि मज़दूर अगर जाता है, जाना तो है, ये तो पता है आपको, वीज़ा बनता है, जाता है आदमी, तो ये तो पता है कि 6 महीने साल भर के लिए जाएगा। तो उसमें अगर कुछ ऐसा कानून बने, कुछ ऐसा वो बने कि मज़दूरों को थोड़ा बहुत कुछ, जैसे कि 3 महीने का जल्दी अगर वो जा रहा है तो 1 महीने का, 2 महीने का उसको पैसा एडवांस में दिया जाए। तो मानसिकता
एडवांस की तो बात नहीं है, लेकिन जो अभी हायरिंग प्रक्रिया चल रही है उसमें कहा जा रहा है कि 1.5 लाख रुपया जो सैलरी होगी मजदूरों की, 1.5 लाख रुपया सैलरी होगी। तो जो मजदूर है वो कह रहे हैं कि हम यहाँ तो 5 महीना भी नहीं कमा पाते, वहाँ जाएंगे हम 1 महीने में उतना कमा लेंगे, इसीलिए लंबी लंबी लाइनें लगी है, लोग जाने के लिए उतावला है। तो ऐसे में आप क्या सोचते हैं, अगर आपको भी अगर मोटा सैलरी मिलता है वहाँ तो आप क्या जाएंगे?
देखो जी, किसी को भी अगर मोटी सैलरी मिलती है, अच्छा पैकेज मिलता है, तो कोई भी जाता है। देखो आप कहीं भी कोई भी रहता ही है, india के लोग बाहर सारे पूरे ऑल ओवर the country में लोग रहते हैं और ऑल ओवर the country के लोग अलग अलग देशों में रहते हैं, काम करते हैं। तो क्यों जाते हैं? पैकेज, सैलरी, अच्छे पैसे के लिए जाते हैं। लोग सोचते हैं चलो भाई हम india में यहाँ रुपीज़ है, यहाँ पैसा रुपयों में मिलता है। ज़्यादातर लोग जैसे अरब में काम करते हैं या गल्फ़ कंट्री में काम करते हैं, तो वहाँ का जो रेवेन्यू होता है, दिनार सिस्टम होता है, जो भी है अपना अपना जो मतलब कि डॉलर है, दिनार है, तो उसके अकॉर्डिंग उनको पैसा मिलता है। अगर पैसा मिलता है तो जाने वाले की देखो अगर इच्छा है, अगर वो जाना चाहता है तो ही जा सकता है, क्योंकि जाने वाले की ही लाइन लगी है, न जाने वाले की लाइन नहीं है।
चलिए ठीक है सर। तो आपने सुना कि जो जाने वाले हैं तो वही जा सकते हैं जिसकी इच्छा है, और भी लोग हैं उनसे भी जानेंगे। ज़रा बात करेंगे भैया आपसे। क्या नाम है आपका?
I don't know Hindi bro.
अच्छा, आप हिंदी नहीं जानते हैं?
हाँ। नहीं नहीं, मैं tourist.
आपको भी हिंदी नहीं आती?
No.
Okay, कोई नहीं, चलिए और भी लोग हैं उनसे भी हम जानेंगे कि वो क्या सोचते हैं, क्या उनको इज़राइल जाने का मौका मिला तो वो जाएंगे या फिर क्या उनके मन में चल रहा है इज़राइल को लेकर, उनसे भी हम जानने की कोशिश करेंगे।
Thank you.
कुछ युवा है उनसे हम जानेंगे। भैया ज़रा बात करेंगे 2 मिनट।
Sir actually कुछ काम कर रहे हैं, हम काम की बात कर रहे हैं, please if you don't mind.
अच्छा ओके, चलिए कोई नहीं, Okay ठीक है। तो और भी लोग हैं, हम उनसे भी जानेंगे कि वो क्या सोचते हैं इसको लेकर। तो ये भी इस वक्त हम यहाँ पे मंडी हाउस में मौजूद है और लोगों से हम जानेंगे। एक महिला है, इनसे हम जानेंगे इनकी राय क्या है। मैम क्या नाम है आपका?
प्रभा सिंह।
क्या?
प्रभा सिंह।
अच्छा मैम, एक news है, मैं आपको बता रहा हूँ कि जो इज़राइल सरकार है वो भारत से मजदूर को हायर कर रहा है कि वहाँ जो उनका अर्थव्यवस्था नुकसान हुआ है तो भारत से मजदूरों को बुला रहे हैं, तो उसमें ज़्यादातर जो है पुरुष मजदूर है वो जाने को तैयार है। ऐसे में आप एक महिला है, अगर महिला मजदूरों को भी वहाँ बुलाए या महिला जो भारतीय महिला उनको काम के लिए बुलाए, तो क्या आपके मन में क्या इच्छा है कि आप वहाँ जाएंगे काम के लिए इज़राइल में?
नहीं भैया, मैं वहाँ क्यों जाऊँगी? यहाँ अपने भारत में खुद ही इतने सारे काम है करने को, तो फिर मैं वहाँ क्यों जाऊँगी?
लोग कह रहे हैं कि वहाँ इज़राइल जाएंगे तो मोटा सैलरी मिलेगा, बच्चे खुश रहेंगे, घर परिवार खुश रहेगा, ऐसे में जानी चाहिए। आपको नहीं लगता है कि वहाँ जाने से अच्छा लाइफ स्टाइल होगा?
नहीं, मुझे नहीं लगता कि वहाँ जाना ठीक रहेगा, क्योंकि इस टाइम वहाँ पे युद्ध हो रहे हैं, तो वो तो खतरे में है ऑलरेडी, तो वहाँ जाना ठीक नहीं रहेगा मेरे हिसाब से।
तो आप चाहेंगे कि भारत में ही रहे हम लोग?
हाँ, मैं भारत में ही रहना चाहती हूँ।
मान लीजिए अगर आपको अच्छे पैकेज का ऑफर आता है कि आपको 2 लाख रुपए, 3 लाख रुपए पर मंथ दिया जाएगा, फिर भी आप नहीं जाएंगे?
नहीं, मैं वहाँ नहीं जाऊँगी। हम ऐसे देश में पैदा हुए हैं, यहाँ की भव्यता तो आप देख ही रहे हैं, कल परसों राम मंदिर का निर्माण हुआ। ये सब तो मुझे अपना भारत बहुत प्यारा है, मैं यहाँ से कहीं नहीं जाने वाली।
तो आपको अपना भारत, जो अपनी भारतीय संस्कृति उससे प्यार है, अपना देश नहीं छोड़ना चाह रहे आप।
हाँ, संस्कृत नहीं छोड़ना चाहते।
चलिए ठीक है। साहब यहाँ बैठे हम इनसे भी जानेंगे।
हो गया सर, एक ही करा है।
नहीं, हम आपकी राय जानेंगे, वो तो मैंने महिला की एज ए महिला उनकी राय जानने की कोशिश की, और आप एज ए पुरुष आप वर्किंग में ही होंगे जहाँ तक मुझे लग रहा है। तो आप पहले अपना नाम बताएं सर।
मेरा नाम संदीप सिंह है।
अच्छा, आप कहाँ से सर?
हम तो इसे प्रयागराज से हैं, लेकिन यहाँ पर DSSB TGT में कार्यरत हैं सिविल लाइन्स में।
अच्छा, आप सरकारी जॉब में हैं। अच्छा चलिए, मैं आपसे, आप तो सरकारी जॉब में आपको खैर ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन ऐसे मान लीजिए अगर आपको सर इज़राइल जाने का मौका मिले तो क्या आप जाएंगे सर वहाँ?
देखिए, वो अपने सिचुएशन के, अपने परिस्थिति के ऊपर डिपेंड करता है। आज के समय में रोज़गार सबसे बड़ी चुनौती है हर berozgar व्यक्ति के लिए। तो आदमी कहाँ कहाँ नहीं जाता है, हाँ, इज़राइल जाता है, अमेरिका जाता है, सऊदी अरब जाता है, हाँ। तो हर आदमी की कंडीशन के ऊपर डिपेंड करता है। और जहाँ तक भारत के कि भारत से प्रेम है, हम यहीं पर रहेंगे, तो ऐसा नहीं, वहाँ पर रहकर भी भारत से प्रेम, देश प्रेम अपना किया जा सकता है, अपने देश की सेवा में योगदान दिया जा सकता है। तो हमें लगता है अपने परिवार के लिए, अपने समाज के लिए वहाँ जाया जा सकता है।
सर, आप उत्तर प्रदेश से हैं, अभी उत्तर प्रदेश से ही बहुत सारे वीडियो ऐसे आ रहे हैं कि लोग जाने के लिए लंबी लंबी लाइनों में खड़े हैं। वो कह रहे हैं कि यहाँ भारत में अच्छे रोज़गार नहीं है, इसलिए हम बाहर जाना चाह रहे हैं। आपको लगता है कि अभी भी देश में रोज़गार की कमी है, लोगों को रोज़गार नहीं मिल पा रहा है?
नहीं, रोज़गार की तो कमी नहीं है। हालांकि कुछ अगर आपके अंदर हुनर नहीं है तब तो रोज़गार की कमी है। आपके अंदर कुछ टैलेंट है कुछ करने का, तो देखते हैं कि जो व्यक्ति कुछ कर रहा है, अगर दिन भर में कुछ तो किया, तो उसके लिए पैसे कमाने के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, वो कुछ ना कुछ अपने लिए जीविका चला लेता है। लेकिन जो आलसी बैठे रहते हैं कि कुछ नहीं है कुछ नहीं है, तो उनके लिए तो देखिए एकदम कुछ काम नहीं है भारत में।
तो आपके हिसाब से रोज़गार की कमी नहीं है भाई?
रोज़गार की कमी नहीं है अगर आपके अंदर हुनर है। आज के समय में देखिए गरीब से गरीब व्यक्ति बाल काट ले रहा है, दर्जी है तो सिलाई कर दे रहा है, लेकिन जिसके अंदर कोई टैलेंट नहीं है, गाड़ी मशीन इतने पैसे है आज के समय में, किसी भी काम में लग जाइए, तो कहाँ से रोज़गार की कमी है।
लेकिन बहुत सारे ऐसे भारतीय हैं सर जो इज़राइल के फ़ौज में भी शामिल होना चाहते हैं, वो फ़िलिस्तीन के खिलाफ लड़ना चाहते हैं, उनसे आप क्या कहेंगे?
अब इसके बारे में तो क्या कहें, वो तो अपने देश पहले हो जाएगा इसके बारे में। हाँ, अगर ऐसा आएगा कि देश की तरफ खिलाफ लड़ना, तो सबसे पहले मेरा देश, अपना देश।
पहले अपना देश।
हाँ, अपना देश।
चलिए देखिए, तो अभी हमने यहाँ पे बहुत सारे लोगों से बात करी और भी कुछ युवाओं से हम जानने की कोशिश करेंगे। भैया एक मिनट ज़रा आपसे बात। अच्छा चलिए, तो ये बात नहीं करना चाह रहे। बाकी इस वक्त हम मंडी हाउस में मौजूद है, यहाँ पे बहुत सारे युवा हैं, उनसे जानेंगे कि उनके मन में क्या रहे, क्या भारत में सही से उनको रोज़गार मिल पा रहा है, या जिस तरह से कहा जा रहा है कि भारत में 48 साल में सबसे ज़्यादा बेरोज़गारी है, क्या ये सच्चाई है, क्या ये हकीकत है कि भारत में इस तरह की बेरोज़गारी दर काफ़ी है? तो हम युवाओं के बीच ही जाएंगे और युवा से ही जानेंगे कि वो क्या चाह रहे हैं। भाई आपका नाम क्या हुआ सर?
मेरा नाम नितिन है।
आप कहाँ से हैं नितिन?
दिल्ली से ही।
अच्छा, आप दिल्ली से ही है।
हाँ।
नितिन, एक अभी news है और वो काफ़ी ट्रेंडिंग में चल रहा है कि जो इजरायली सरकार है वो भारत से मजदूर को हायर कर रही है।
मेरे को नीचे में इसका तो कोई आइडिया नहीं।
अच्छा, तो मैं आपसे बस ये जानना चाह रहा हूँ कि आप एक युवा है, आप क्या करते हैं ये बताइए।
मैं अभी स्टूडेंट हूँ, फाइन आर्ट स्टूडेंट।
अच्छा, आप स्टूडेंट हैं। अच्छा, मान के चलिए इजरायली सरकार अभी हायरिंग कर रही है यहाँ से भारत से जो विभिन्न labour भी है और भी जो तबके हैं, जैसे मान लिया कोई ITI करा है या कोई इंजीनियरिंग करा है, चाहे मेडिकल करा है, तो उनको वो हायर कर रहा है। अगर ऐसे में आपको अगर इज़राइल जाने का मौका मिले तो क्या आप जाएंगे इज़राइल?
मेरा तो कॉलेज ख़त्म हो जाए उसके बाद ही कुछ, अभी तो कुछ आइडिया है।
तो कॉलेज के बाद तो आप जॉब करेंगे ना भाई, आप तो जॉब करना ही है।
पर हमारा फील्ड ही अलग है, हमारा फाइनल आर्टिस्ट वाला कोर्स है।
अच्छा, वो अलग ही है।
फील्ड अलग है।
तो क्या आप चाहेंगे कि आप भारत में ही रह के ही रोज़गार के या फिर विदेश का भी प्लान है आपका कुछ ऐसा?
मेन भारत में ही है अभी, इतना बाहर का नहीं सोचा मैंने कुछ भी।
अच्छा, अभी आपका प्लान है कि आप यहीं रह के काम करेंगे उसको।
हाँ। हाँ, मैं यहीं रह के अपना आगे कंटिन्यू करना चाहता हूँ।
तो अगर आपको इज़राइल जाने का मौका मिले तो आप नहीं जाएंगे?
नहीं, अभी नहीं।
चलिए देखिए, तो ये जो स्टूडेंट है ये फ़ाइन आर्ट के स्टूडेंट है और ये कह रहे हैं कि अगर मुझे इज़राइल जाने का मौका मिलता है तो मैं नहीं जाऊंगा। फ़िलहाल इनका इरादा है कि मैं अपने देश में ही रह के काम करूं। तो अभी आपने देखा, हमने यहाँ पे बहुत सारे लोगों से बात करी, उनकी राय जानने की कोशिश करी कि वो इज़राइल को लेकर क्या सोचते हैं, क्या उन्हें इज़राइल जाने का मौका मिलेगा तो क्या वो इज़राइल जाएंगे। कैमरा सहयोगी अमन नायक के साथ दिल्ली के मंडी हाउस से Shayan Ashkar.